हाई फ्रेंड्स मैं हूँ रेखा आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल रेखा दा इनियन मौम में स्वागत हैं कैसे हैं आप सब आई होप बिल्कुल अच्छे हमारी रेसिपीज की तरह है फ्रेंड्स आए आज हम आपके लिए बहुत ही स्पैशल मैगी लेके आए हैं चीज मैगी बनाने में बहुत ही आसान है और खाने में बहुत टेस्टी है और सभी की बहुत ही फेवरेट है आईए बनाना स्टार्ट करते हैं चीज मैगी बनाने के लिए मैंने यहां पर दो पीस मैगी के लिए हैं और दो पीस ही मैगी मसाला लिया है सबसे पहले हम मैगी को कर लेंगे मैंने यह मैंगी के पीसेज करके डाल दिये हैं परिंट समय पानी बहुत ज्यादा नहीं डालना है कि बॉइल होने का वेट करेंगे आप चाहें तो इसको डखकन भी लगा सकते हैं देखे फ्रेंट्स पानी में उबाल आ गया है मैगी बॉइल होने लग गई है अभी हम इसको तीन से चावनेट अच्छे से बॉइल होने देंगे प्रेंट्स मैगी बहुत अच्छे से बॉइल हो गई है अब हम इसको चल्ली में छान लेंगे पानी को बिल्कुल अलग मिकाल देंगे प्रिंट्स मैगी को हमने छान लिया है अब हमने खडाई वापस गैस पे रख दी है इसमें बटर डाल देंगे, मैंने यहां पर एक चमज बटर डाल दिया है, प्रिंट्स बटर गरम हो गया है, मैंने एक चमज बारी गलसन कट करके रखावा है, डाल दूँगी इसको, एक मैंने प्याज कट करके रखावा है, प्याज भी मैंने इसमें डाल दिया है, दो सेकिंद के लिए हम इसको पका लेंगे, मैंने यहाँ पर एक कप कॉर्ण लिया है, कॉर्ण भी मैं इसमें डाल दूँगी, आप जो भी सप्रियां यूज में लेना चाहें, वो आप इसमें एड कर सकते हैं, मैंने यहाँ पर लिया है, प्याज, लसन, कॉर्ण और हरी शिम्ला मिज, हमें सब्जियों को बहुत ज्यादा नहीं पकाना है, पिंस में थोड़ा सा टेस्ट के लिए नमक दाल दूँगी, मैंने इसमें नमक दाल दिया है, अच्छे से मिक्स कर लेंगे, सब्जियां हमारी अल्मोज पक चुकी हैं, बहुत ज्यादा हमें इनको नहीं पकाना है, बॉइल करीवी मैडी डाल देंगे, और इन सब को बहुत अच्छे से मिक्स कर लेगे, आधा ग्लास में मैडी में पाने डाल दूँगी, बहुत ज्यादा हमें पाने नहीं डालना है, अब मैंने यापे मॉजेरिला चीज ली है, 100 ग्राम कद्दू कस करके रखी वी है, इसको भी मैं मैगी में ही डाल दूँगी, फ्रिंट्स चीज मैगी बना रहे हैं, तो चीज तो अच्छी पॉंटिटी में होना ही चाहिए, मैंने यापे मॉजेरिला चीज डाल दिया है, आप चाहें तो क्यूब को भी मैश करके डाल सकते हैं, अच्छे से मिक्स कर देंगे, देखें फ्रिंट्स, चीज मैल्ट होने लग गई है, अब हम इसमें मैगी मसाला डाल देंगे, मैंने यहापे दो पाउच मैगी मसाला लिया था, डाल दिया है, और बहुत अच्छे से सब को मिक्स कर लेंगे, देखें फ्रिंट्स, मैंने बहुत अच्छे से चीज को मिक्स कर दिया है, चीज मैगी है तो चीज तो ज्यादा होने ही चाहिए, बहुत अच्छा लूग आ रहा है मैगी का, अब आप चाहिए तो इसको दो से तीन सेकंड के लिए ढख दें, मैगी बिल्कुल रेडी है, आइए सर्फ करते हैं, गैस के फ्लेम को हमने बंद कर दिया है, देखें फ्रेंट्स, मैगी बिल्कुल रेडी है, गैस के फ्लेम को हमने बंद कर दिया है, आइए सर्फ करते हैं, देखिए फ्रेंट्स, चीज मैगी बिल्कुल रेडी है, हमने सर्फ भी कर दी है, अब आप जब चाहें तब बनाएं, टेस्ट करें और अपने कमेंट्स हमसे शेयर करना ना भूलें, थेंक यू, थेंक यू सो मच, हवा नाइस देए